आदाब, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है QNS न्यूज़ की इस पेशकश में, जिसका नाम है तलाश जवाब की, और मैं हूं आंचल मिस्की। हम सभी जानते हैं कि 2020 में कोविड के कारण दुनिया ने क्या-क्या देखा, क्या एक्सपीरियंस किया। कोविड के आने के बाद से टाइम पीरियड को प्री कोविड और पोस्ट कोविड में डिवाइड करें तो गलत नहीं होगा, क्योंकि pre Covid time care free था, मास्क फ्री था और सोशलाइज करने में किसी तरह का डर नहीं था, खुलकर सांस लेते थे। पर कोविड के आने के बाद से ये सब एक सपना जैसा बना। सोशलाइज करने में डर, खुले में बिना मास्क के सांस लेने में डर, हर चीज़ के साथ एक डर अटैच हुआ। इसी में मूवी थिएटर कल्चर पे भी ज़बरदस्त असर पड़ा। जब भी कोई नई मूवी फ्राइडे को रिलीज़ होती थी तो थिएटर का नक्शा ही अलग होता था, थिएटर्स हाउसफुल रहते थे। पर कोविड के बाद से थिएटर्स की अब वो रौनक नहीं रही। अब सभी ने अपना इंटरेस्ट ओटीटी प्लेटफॉर्म्स की ओर कर लिया है। ओटीटी यानी ओवर द टॉप, जिसका मतलब है टेलीविज़न और फिल्म कंटेंट कंज्यूमर के सब्सक्रिप्शन के बाद इंटरनेट के थ्रू दिखाया जाता है। लोगों को ये सूट भी कर गया, क्योंकि जितने की एक टिकट आती थी उतने में आप इन ओटीटी प्लेटफॉर्म्स का मंथली सब्सक्रिप्शन लेकर पूरे महीने अलग-अलग वेब सीरीज़ और फिल्मों का मज़ा ले सकते हैं। पर वहीं अगर कश्मीर की बात करें तो नज़ारा थोड़ा अलग है। इसी से जुड़ी एक खबर सामने आई कि कश्मीर का इकलौता थिएटर रीगल सिनेमा को एक महीने में डिमोलिश किया जाएगा, जिसकी प्रक्रिया शुरू की जा चुकी है और उसकी जगह अब एक होटल कंस्ट्रक्ट किया जाएगा। 1989 के बाद से कश्मीर में आज तक कुछ अनफॉर्चुनेट सीरीज़ ऑफ इवेंट्स के कारण कोई थिएटर खुला ही नहीं। सरकार की थिएटर को रीओपन करने की कोशिशों के बावजूद उन हादसों के बाद लोग उस ओर नहीं आए, जिस वजह से ओनर्स ने भी इसमें अपना इंटरेस्ट खो दिया, क्योंकि ऑब्वियस है कि नुकसान पर कोई बिजनेसमैन अपना बिजनेस नहीं करना चाहेगा। मोर ओवर थिएटर ओनर का कहना है कि इस पुरानी इमारत में दोबारा से सिनेमा को शुरू करना मुमकिन नहीं था, क्योंकि इसका कॉन्सेप्ट अब बदल चुका है। मल्टीप्लेक्स की शुरुआत में पार्किंग जैसी और भी कई प्रॉब्लम्स हैं जिनका सामना उन्हें करना पड़ सकता था। वहीं तब के सीएम श्री फारूक अब्दुल्ला ने इसी काम को फिर शुरू करने के लिए थिएटर ओनर्स को जब इंटरेस्ट फ्री लोन ऑफर किया था, तब रीगल सिनेमा के ओनर्स ने 99 में दोबारा शुरू करने की कोशिश तो की थी, पर कुछ खास सफलता हासिल नहीं हुई। Broadway cinema, Neelam cinema, Shiraz, Palladium जैसे थिएटर्स वक्त के साथ बंद होते चले गए। अगर कश्मीर के सिनेमा के इतिहास की बात करें तो कश्मीर में सिनेमा की शुरुआत 1932 से हुई। 1932 में एक सोशलिस्ट भाई अनंत सिंह गौरी ने पलेडियम थिएटर को श्रीनगर लाल चौक में बनवाकर कश्मीर में सिनेमा थिएटर की नींव रखी थी। अर्देशिर ईरानी की बनी हुई फिल्म आलम आरा वो पहली फिल्म थी जो पलेडियम थिएटर में दिखाई गई थी।
अब अगर हम वहीं आज के दौर की ओर देखें तो जैसे मैंने पहले भी कहा कि अब सिनेमा देखने का सारा कॉन्सेप्ट बदल चुका है। अब थिएटर से ज़्यादा लोग ओटीटी प्लेटफॉर्म्स को प्रेफर कर रहे हैं, क्योंकि ये तो थिएटर की टिकट के मुकाबले इनकी सब्सक्रिप्शन ज़्यादा फ़ायदेमंद है और एक फ़िल्म के अलावा Hollywood, Bollywood, Tollywood, regional cinema और वैरायटी ऑफ वेब सीरीज़ का एक्सेस मिल जाता है। और जो सिनेमा थिएटर के शौकीन हैं और साथ ही पैसे वाले भी हैं, वो अपने शौक़ के लिए घर पे ही होम थिएटर की फैसिलिटी रखते हैं। और कोविड के बाद से अब क्योंकि लोग पब्लिक विसिनिटी में जाने से हिचकिचाते हैं, तो कहीं आने जाने की जगह वो घर बैठे एट ईज़ और अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से घर बैठे इंटरनेट पर टेलीविज़न और फिल्म कंटेंट देखना प्रेफर करेंगे। बट हाँ, यहाँ हम ये ज़रूर कहेंगे कि सिनेमा थिएटर का कल्चर अब एक ओल्ड वर्ल्ड चार्म बनकर रह गया है, क्योंकि अपकमिंग जनरेशन थिएटर जाने से ज़्यादा ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर खुद को एंगेज रखना चुनेगी। पर जो भी हो, बड़े पर्दे पर फिल्म देखने का मज़ा कभी मोबाइल या लैपटॉप पर देखने से नहीं मिल सकता। खैर, इंसान हालातों के हिसाब से ही अपने एक्शंस अडॉप्ट करता है और इस केस में वही हो रहा है। तो इसी के साथ दोस्तों, हमारी आज की इस पेशकश में सिर्फ इतना ही। हम कल फिर हाजिर होंगे किसी और मुद्दे के साथ और किसी ही एक ऐसी रिपोर्ट के साथ। तब तक के लिए आप बाकी खबरों के लिए बने रहिए QNS न्यूज़ के साथ और मुझे यानी आंचल मिस्किन को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।